Hello दोस्तों, तो कैसे हो? आज की इस वीडियो में मैं आपको batane wala hun कि किस प्रकार से आप pixellab app use कर सकते हो। तो गाइस, अगर आप भी चाहते हो pixellab app use करना तो इस वीडियो को कम्प्लीटली वॉच करना। तो गाइस, अगर आप pixellab app से अच्छे अच्छे थंबनेल बनाना चाहते हो, अच्छे अच्छे फ़ोटो एडिटिंग करना चाहते हो, आपके दोस्त जब आप अपने फ़ोटो को इंस्टाग्राम, फेसबुक एंड व्हाट्सएप पे शेयर करोगे तो आपके दोस्त आपसे पूछेंगे कि यार तूने किस ऐप से वीडियो मतलब फ़ोटो एडिट किया है, तो आप उनको बताओगे तो आपका दिल अंदर से खुश हो जाएगा। पक्का कह रहा हूँ, अगर ये वीडियो आपको समझ में ना आए तो आप मेरे चैनल को अनसब्सक्राइब कर देना। अगर पसंद आए तो फिर तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर ही लेना। तो चलिए चलते हैं, टाइम वेस्ट ना करते हुए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं।
गाइस, सबसे पहले आपको अपनी फ़ोन की स्क्रीन पर आ जाना है। उसके बाद अगर आपके फ़ोन में pixellab app है तो आप आसानी से उसको ओपन कर सकते हो, लेकिन अगर आपके फ़ोन में pixellab app नहीं है तो आप प्ले स्टोर में जाके वहाँ से download कर सकते हो, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन में आपको नीचे लिंक दे दूँगा, आप वहाँ से download कर सकते हो। तो मैं चलिए मैं pixellab app को ओपन कर लिया। जैसे ही आप pixellab app को ओपन करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो आपको इसको इग्नोर कर देना है। इग्नोर करने के बाद आपको यहाँ पे प्लस, सबसे ऊपर प्लस का ऑप्शन दिखाई देगा, हमें इसी पर क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको बहुत सारे ऑप्शन दिखाई देंगे, text, current date, sticker, shapes, from gallery, draw. तो आपको फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। इसके बाद जिस फोटो को आप अच्छे से डेकोरेट करना चाहते हो या थंबनेल को मान लीजिए, मैं मान लीजिए यहाँ पे थंबनेल को नहीं बल्कि फ़ोटो को अच्छे से यहाँ पे वो मतलब डेकोरेट करना चाहता हूँ, उसको टेक्स्ट फैक्स से सब अच्छा करना चाहता हूँ, तो आपको यहाँ पे अपने गैलरी में आके आपको अपना अच्छा सा फ़ोटो सिलेक्ट कर लेना है। ये वाला फ़ोटो सेलेक्ट कर लिया है। इसके बाद आपको कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा 1.1, मतलब अगर आप इंस्टाग्राम के लिए करना चाहते हैं इस फ़ोटो को साइज़ में तो ऐसे कर सकते हैं, नहीं तो आप अगर यूट्यूब वीडियो के लिए करना चाहते हैं तो यूट्यूब वीडियो के लिए कर सकते हैं। अगर आप और जैसे स्टोरी फिस्टोरी वगैरह के लिए करना चाहते हैं तो आप आराम से कर सकते हैं। तो चलिए मैं जितना बड़ा है इतना बड़ा कर लेता हूँ, नाइन रेशियो सिक्सटीन का मैं कर लेता हूँ। उसके बाद आपको मतलब आपका फ़ोटो आपके जो मैं कह रहा था इग्नोर कर देगा, वहाँ पर आ जाएगा। इसके बाद आपको जितना बड़ा आपको फ़ोटो को करना है यहाँ से यहाँ तक उतना बड़ा कर लेना है। जैसे कि मान लीजिए अगर आप इस पर टैक्स लिखना चाहते हैं अपने फ़ोटो पर तो आपको यहाँ पे ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये जैसे ए वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे टैक्स का ऑप्शन दिखाई देगा, तो टैक्स का आपको यहाँ पे टैक्स कर लेना है। ये टैक्स एक बार में क्लिक नहीं होगा, बल्कि आपको इस पर डबल बार टैप करना होगा, तभी ये टैक्स चालू होगा। तो यहाँ पे जैसे कि अगर आप अपने दोस्त के बारे में कुछ लिखना चाहते हैं तो आप आसानी से लिख सकते हैं। जैसे कि मैं लिख दूँ शिवरो, शिवरो लिख सकता हूँ मैं यहाँ पे। उसके बाद आपको नेक्स्ट कर देना, ओके कर देना, ओके। तो आपको यहाँ पे बहुत, जैसे ही आप टेक्स्ट पे क्लिक करते हो ना तो आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन आ जाते हैं। अगर आप टेक्स्ट पर क्लिक नहीं करोगे तो वो सारे जो ऑप्शन होते हैं वो गायब हो जाते हैं। तो आप टेक्स्ट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको इसको कलर चूज़ करना है। अगर आप वाइट कलर पसंद करते हो तो वाइट कलर कर सकते हो, तो मैं तो यहाँ पे ब्लैक कलर कर लेता हूँ। बहुत सारे कलर के आपको ऑप्शन यहाँ पे मिलते हैं। अगर आप यहाँ पे ग्रेडियंट का ऑप्शन करना चाहते हो, जैसे रंग बिरंगे कलर, जैसे स्काई ब्लू, ने वाइट एंड ब्लैक, ग्रीन, तो आपके पसंद है कि आप किस प्रकार का कलर यूज़ करना चाहते हो अपने टेक्स्ट पर। उसके बाद आपको राइट कर देना। राइट करने के बाद आपको यहाँ पे फ्रंट साइज़ पे आना है। यहाँ पे फ्रंट साइज़ जो आपको इधर दिखाई दे रहा है इस पर आप क्लिक कर सकते हो। उसके बाद आपको जो साइज़ पसंद आ रहा है तो आप कर सकते हो। ज़्यादातर लोग जो अपने फ़ोटो को डेकोरेट कर, करते हैं वो ज़्यादातर इस वाले आम अमरांत बोल्ड पर यहाँ पे क्लिक करते हैं, तो मैं इस साइज़ पर क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद आपको इस टेक्स्ट को मतलब स्ट्रोक करना है, स्ट्रोक मतलब हाईलाइट करना है। तो हाईलाइट करने के लिए आपको स्ट्रोक वाले ऑप्शन पर आ जाना है। यहाँ पे स्ट्रोक दिखाई दे रहा है। जैसे अगर आप अपने फ़ोटो को भी स्ट्रोक करना चाहते हो ना तो ये स्ट्रोक फ़ोटो पर भी हो सकता है, रिमूव बीजी पर भी हो सकता है। तो आप मैं यहाँ पे टेक्स्ट कर लेता हूँ। तो आप जिस कलर से स्ट्रोक करना चाहते हैं इसको उस कलर से आप आसानी से कर सकते हैं। जैसे कि मैं पिंक कलर का स्ट्रोक दे सकता हूँ यहाँ पे। जैसे कि आपको ये हल्का हल्का आपको पिंक कलर दिखाई दे रहा होगा, इसी का मतलब होता है हाईलाइट करना। तो आपको यहाँ पे जैसे ही ये दिखाई दे रहा है आपको माइनस और प्लस, आपको अगर इसको स्टॉक को बड़ा करना चाहते हो तो बड़ा कर सकते हो, नहीं तो आप इसको छोटा ही कर सकते हो। इसके बाद आपको यहाँ पे राइट कर देना है। राइट करने के बाद आपको शैडो, अगर आप इसको शैडो देना चाहते हो तो आप शैडो दे सकते हो, मतलब इसको हल्का ब्लैक करना चाहते हो, मतलब ये जैसे हम किसी कपड़े पर बैठे होते तो वो पूरा ग्रीन जैसा कपड़ा होता है वही हो जाता है। तो आप मान लीजिए हम इसको ब्लैक करना चाहते हैं, ब्लैक करने के बाद आपको इसको यहाँ पे ब्लर रेडियो से आपको यहाँ पे दिखाई देगा, इससे तो आपको हल्का हल्का दिखाई देगा। जैसे ही आप इसको एनेबल कर देंगे तो ये बहुत ज़्यादा दिखाई देने लगे। तो मैं ज़्यादा नहीं, इसको 26 कर लेता हूँ। 26 करने के बाद इसको राइट कर देते हैं हम। राइट करने के बाद यहाँ पे इनर शेडो, इसके अंदर शेडो आप देना चाहते हो जिस कलर का, उस कलर का आप यहाँ पे अंदर शेडो दे सकते हो। जैसे मैं इस पर क्लिक करूँगा, अनेबल करूँगा इसको, तो मैं मान लीजिए इसको वाइट कलर का इनर शेडो देना चाहते हो तो आपको ये दिखाई दे रहा है इनर शेडो हल्का हल्का ये रहा, हाँ इसको आप ऐसे दे सकते हो। उसके बाद आपको राइट कर देना है और यहाँ पे एम्बॉस आपको दिखाई दे रहा होगा, इसका तो ज़्यादातर यूज़ नहीं होता है, मतलब काटा पीटी में इसका यूज़ होता है, कोई ज़्यादा मायने नहीं रखता है, बहुत कम लोग इसका उपयोग करते हैं। इसको हमें डिसएनेबल कर देना है। अगर आप इसको एक्टिव करना चाहते हो तो आप आसानी से इसको कर सकते हो। ज़्यादातर लोग इसको भी यूज़ नहीं करते, बल्कि ये थ्री डी शेप जैसे वो फिल्म देखी है ना आपने, वही ज़्यादातर इसमें फिल्मों में ये ज़्यादातर यूज़ होता है, तो इसको हमें डिसएनेबल कर देना है। उसके बाद आपको थ्री डी रोटेट, ये है मेन। अगर आप थ्री डी अपने फ़ोटो को करना चाहते हो तो थ्री डी कर सकते हो अपनी फ़ोटो को। अगर आप अपने टेक्स्ट को थ्री डी करना चाहते हो, इस प्रकार देखिए आप, ये यही रो, इस प्रकार आप इसको थ्री डी शेप दे सकते हो, तो आप देना चाहते हो तो दे सकते हो। तो गाइस सबसे आसान बात बताऊं मैं आपको, अगर आप पिक्सल ऐप आसानी से यूज़ करना चाहते हो ना, तो मैं तो यार बताऊं कैसे सीखा मैं, तो मैंने तो सबसे पहले इसको tutorial देखा इसका। तो tutorial जैसे कि आपको यहाँ पे थ्री डॉट पर क्लिक करना है, थ्री डॉट पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो बहुत सारे आपको ऑप्शन आ जाएंगे। उसके बाद आपको tutorial वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। tutorial वाले ऑप्शन पर जैसे ही आप क्लिक करोगे तो ये डाटा से चलता है tutorial, तो ये डायरेक्ट आपको यूट्यूब में ले जाएगा। तो यूट्यूब में ले जाने के बाद आपको ये जितने भी जैसे आप सीखना चाहते हो पिक्सल ऐप, मैं बता रहा था यहाँ पे थ्री डी शेप आ गया। देखिए पहले तो मैं वो हाईलाइट करना बता रहा था आपको, type your text here, new text बताया था मैंने आपको, थ्री डी शेप बताया, थ्री डी टेक्स्ट बताया था मैंने आपको, बहुत सारा कुछ बताया आपको मैंने। तो अब तो आप आसानी से यहाँ से यूज़ कर सकते हो। आपको ज़्यादा बस आपको कितने मिनट की वीडियो, ये एक घंटे की वीडियो है, एक घंटे की वीडियो में आप ये पूरा कंप्लीट, गारंटी से कह रहा हूँ, पूरा कंप्लीट ये पिक्सल ऐप यूज़ करना सीख सकते हो गाइस।
तो गाइस आप सब लोग देखे है वीडियो को, तो गाइस वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में आप बता ज़रूर देना प्लीज़। बहुत मेहनत से मैं ये वीडियो बनाता हूँ और अच्छी लगी हो तो चैनल को पक्का पक्का सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को भी ऑल कर लेना, कमेंट भी कर देना, वीडियो अच्छी लगी हो लाइक भी कर देना। तो मिलते हैं और जल्दी मिलते हैं क्या नेक्स्ट वीडियो में, तब के लिए टाटा बाय बाय।